बिस्मिल्लारमानुरहीम, बक्रीद आने वाली है, मैंने सुचा कि आपको गोश्ट की चीज़े बता हूँ, मेरे ठेसे का गोश्ट पड़ा है, ठेसे का गोश्ट में जो अभी मैं गोश्ट बना रहा हूँ, उसके साथ अगर आप लाल मिल्ची पूट की डाल दें, तो ठेसे का गोश्टो रहागा, कोई खास फरक नहीं है, मैंने साथ सो ग्राम गोश्ट को, क्यूंकि एक ही अफ्राद ने खाना है, या दो अफ्राद मैक्सिमम खाना है, इसलिए मैंने कम गोश्ट लिया है, साथ सो ग्राम गोश्ट को प्यास की क्यूबे काटके, उसको प्यास में दालने के बाद मैंने प्रेशे कूकर से बॉयल कर लिया कोज गल चुका गोज बिल्कुल गल चुका उसमें मैंने हल्दी दाली थी और नमक दाला था इसकी मैं रहते बिद्द भूले कूंगा इंशालला बकरीद के वक्त आपको काम आईगी तो इंशालला उसकी रसी भी मैं ब्च देने जा रहा हूं मेने तेल कर लिया और तीर गरम करते ही इसमें मैंने एक चंब जखाने का लिया समझें तकरीबन बलकि कम लिए इससे और इसमें मैं पानिंगा साथ अध्रक लेशन के पिस दाल दूंगा ताकर कि तरमाटर इसमें भूलाइब में च्छल्के वाली लीएक विजल के लिए खूपसूरत दिखे आपने लाकर बिगण सकते लिए के आुए तरह में पेश्य झीज़के पाली लीने प्र Fleisch पर लीらい सकते हैं कि लिभी इसलिया दो जाएंगे इस इसे हम पिशावर में गोज बनाये जाता है नमक वला गोश और तुर्की भी इस ते तर अरब इस तर बनाते हैं इसे मसाले नहीं चाहिए ट्रमाटर रहने में पानी तक्रीबं शुपनें में आमे आए और तक्रीबं गलने में आगए तोड़ा पाउडर इस तरह चिलका इसके अंदर दालें ताके उसका मज़ा इसके अंदर जादा नहीं तो रशा जालना है ये दाल दिया पर इस तना जाल दिया में लिजे के विजड़ायर साथ में हरी मिल्चे कि किनके सब्सक्राइब मी तर्मी नीग भाते दम्रा भाते स्मीनल्छा नीड़ै जिसको उपंए और नमस्थ वालर गोष है, और इसमें मठे नथी मसाले जादा निपके.. आप थेसे के गोष में थारे मच्पम के नहीं परते ही। तो आप थेसे का भी जो जनाईएगा। अब इसमें मैं अगुला हुआ मेरा गोष, जो मैंने अलवी उबाल के रछा है, वो दाल देता हूं। ये मैने लाल दिया, इसमें मैने हल्दी और नम्य दाला था, और सात में प्यास प्यास के क्यूण काट के एक बडी ब्यास हुँ दाला था, बलके देड्म प्यास दालीवियोजी चो इसके अब इसके अंदर जो चारवाई बाकी है वो थोड़ी सी है इसको एक मिन्ट देंगे दम के लिए साके टामाटर और मर्जी जिसके अंदर मिल जें और इसके अंदर हम इंशाला बाकी किज़ें जो हैं जिसमें अधरत है क्योंकि यह अधरत पाला गोज भी है और धनिया है